hello friend, जैसे कि देख पा रहे हैं आज मेरे पास है T V S Apache R T R one sixty four V और आज जिस टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट और interesting टॉपिक के ऊपर आज बात करेंगे। आज हम इसकी Full Wiring Detail के ऊपर बात करने वाले हैं, क्योंकि इस टॉपिक के ऊपर बहुत से भाई कमेंट कर रहे थे कि इसकी Full Wiring Detail के ऊपर video बनाइए, इसका करंट ना आए तो कैसे चेक करना चाहिए, टी सी आई यूनिट ख़राब हो, चार्जर ख़राब हो या रेक्टिफायर ख़राब हो तो किस तरह से चेक करना चाहिए, उसी के बारे में detail में बात करेंगे। और इसके बारे में मैंने बहुत सारे प्लेटफॉर्म पे चेक किया है, यूट्यूब या कोई अदर प्लेटफॉर्म पे इसके wiring detail का एक भी video अवेलेबल नहीं था। तो ये जो video है बहुत ही interesting होने वाला है, इसकी एक एक वायर के बारे में बताएंगे कहाँ से कैसे wiring work karta है। तो video बहुत ही interesting होगी। तो video अच्छी लगी तो video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को जरूर से जरूर subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि इसी तरह से इसी तरह से पर डे टेक्निकल video लाते रहें। तो दोस्तों ये है बी एस फोर वर्जन, बहुत जल्द बी एस सिक्स का भी wiring detail लाएंगे। तो मेरे चैनल को जरूर से जरूर subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि पर डे इसी तरह से टेक्निकल video लाते रहें। चलिए फट से video को शुरू करते हैं और सारे चीज़ों के बारे में detail में बात करेंगे। अभी न्यू हैंडल इसमें असेंबल किए हैं, हैंडल असेंबल करने के बाद किस तरह से इसमें wiring करना है और किस तरह से इसका लाइटिंग का कनेक्शन लेना है। इसमें हॉल करने की कोई ज़रूरत नहीं, कोई आवश्यकता नहीं। यहाँ पे इसका कंप्लीट कंपनी रिकमेंडेड हॉल होता है wiring को पास करने के लिए। यहाँ पे आपको दिख पा रहा होगा ये। तो इस तरह से लाइट का कनेक्शन कर सकते हैं। कहाँ पे कौन सा वायर कैसे कनेक्ट करता है, फोर भी जो है और अदर बाइकों से इसका wiring अलग होता है, नॉर्मल टू भी से इसका एकदम डिफरेंट wiring है, बहुत ज़्यादा टफ होता है। चलिए फट से video को शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। दोस्तों wiring की detail video शुरू करते हैं। सबसे पहले हम चालू करेंगे मैग्नेट से। मैग्नेट से किस तरह से wiring work karta है, कौन-कौन तार मैग्नेट से आए हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है, क्योंकि मैग्नेट से जितने भी वायर आए हैं सारा येलो कलर का दिखता है। तो येलो में कन्फ्यूजन ये हो जाता है कि हमारा रेड वाला वायर कौन है, येलो कलर का वायर कौन है और वाइट कलर का वायर कौन है, न्यूट्रल का वायर कौन है। बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है। तो एक एक वायर के बारे में यहाँ से detail में आपको हम बता देंगे। तो दोस्तों इसका जो सारा video जो detail में हम बता रहे हैं, ये पता नहीं चल पाता कौन सा वायर कहाँ से जाता है। ये हम पता करते हैं मैप से, जो इसका पीडीएफ बना होता है wiring का, उसी से detail निकालते हैं किस तरह से कहाँ से wiring किया है। तो video के नीचे बहुत से बार मैंने डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया है पीडीएफ का, बट बहुत से भाई इस तरह से कमेंट किए हैं कि इसका जो परमिशन मांगता है खुलता नहीं है, जब भी गूगल ड्राइव में आप अपलोड करते हो वहाँ से खुलता नहीं। तो अगर हम सिंपल तरीका अपलोड करेंगे, बहुत से भाई को पहुँचाना चाहते हैं और पहुँच नहीं पाता, उनको मिल नहीं पाता है पीडीएफ। तो नॉर्मल तरीका ये रहेगा कि हमारे पास जितना भी पीडीएफ है इंस्टाग्राम पे अपलोड कर देंगे, वहाँ से जाके आप उसका इमेज का स्क्रीनशॉट ले लो या डाउनलोड कर लो। सबसे आसान तरीका वही रहेगा पीडीएफ का। जिन भी भाइयों को पीडीएफ चाहिए इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट करके वहाँ से ले सकते हो। इसका बाइक का भी पूरा फोर we का detail में पीडीएफ इंस्टाग्राम पे पड़ा रहेगा। तो सबसे पहले हम चालू करते हैं यहाँ से। तो ये हमारा मैग्नेट साइड से कौन कौन से वायर आते हैं, ये दो सॉकेट आ गए मैग्नेट साइड से, एक ये तीन सॉकेट आ गया और एक ये चार सॉकेट आ गया। कौन से वायर का क्या काम है और कैसे काम करता है उसी के बारे में detail में बात करते हैं। सबसे पहले ये सॉकेट जो हमारा है, ये टीवीएस की जितनी भी गाड़ी हो नॉर्मल से लेकर पूरी 310 सीसी तक थ्री टेन आर आर की भी बात कर रहे हैं। कंप्लीट ये जो पिकअप कॉइल का वायर रहेगा ये हमारा डार्क रेड और वाइट में रहेगा, इसमें कोई भेदभाव नहीं और ना कोई बदलाव किया जाता है। ये हमारा जो वायर रहेगा डार्क रेड और वाइट में जो वायर दिखेगा ये पिकअप कॉइल। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बता दें कि आपकी जितनी भी गाड़ियाँ आ रही है मैग्नेट साइड आपको बी एस फोर तक की वर्जन में मैग्नेट साइड आपको स्टार्टिंग का कॉइल नहीं मिलेगा, सिर्फ लाइटिंग का कॉइल रहेगा। और लाइटिंग का कॉइल और चार्जिंग का कॉइल आठ गुच्छे होते हैं, जिसमें से चार होता है लाइटिंग का, चार होता है चार्जिंग का। वहाँ पे स्टार्टिंग का कोई कॉइल नहीं होता, सिर्फ एक पिकअप कॉइल होता है। तो यहाँ पे आपको दिख पा रहे हैं कन्फ्यूजन किस तरह से ज़्यादा देखने को मिल जाएगा। इधर से जो येलो कलर का दो वायर आया है और ऊपर देखिए कन्वर्ट हो गया कोई और अदर कलर में। देखिए अदर कलर में कैसे कन्वर्ट हो गया, यहाँ पे ये सारा हम देख के बता रहे हैं मैप से। मैप जो कंप्लीट डिटेल पीडीएफ में देखते हैं फिर आपको डिटेल में बताते हैं। देखिए यहाँ से निकल आया है कितना, तीन वायर, और इधर से आया है दो वायर, और दो वायर आया है येलो कलर में और इधर से कन्वर्ट हो गया। कन्वर्ट होके कहाँ जा रहा है देखिए, एक है ये येलो और रेड, एक है ब्लैक और डार्क रेड, और एक ये है येलो पे वाइट। ये वायर जाता कहाँ है आपको हम बताते हैं किधर से कहाँ पे जाता है। तो दोस्तों यहाँ जो कन्फ्यूजन होता है, यहाँ पे जो एक रेड वायर आया है, रेड पे वाइट पट्टी, ये डायरेक्ट, डायरेक्ट बैटरी से आता है। इसका यहाँ पे कोई काम नहीं देख पा रहे। इस पे थ्री कपलर का पॉइंट बना हुआ और यहाँ पे सिर्फ दो है। तो दो का सिर्फ काम ये है कि एक जो यहाँ पे लाइटिंग का है और एक चार्जिंग का है। और ये जो रेड वाला कनेक्शन है सो डायरेक्ट हमारा जाता है बैटरी को चार्ज करने के लिए, ये वाला। और ये सिर्फ लाइटिंग का है और ये सिर्फ बैटरी से डायरेक्ट आया है, इसका यहाँ से मैग्नेट से कोई कनेक्शन नहीं। सिर्फ ये जो दोनों येलो वायर ये जाता है हमारा चार्जर को, आर आर यूनिट को आपको दिखा देते हैं कौन सी जगह पे जाता है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे ये देखिए रेड वाला है, यहाँ पे इसका आर आर यूनिट, वहाँ तक भी हम जाएंगे वायरिंग की डिटेल लेते हुए। और ये पिकअप कॉइल का जो दो वायर है ये कहाँ पे जाता है उसके बारे में बता देते हैं। ये डार्क रेड और वाइट ये जाता है हमारा टी सी आई यूनिट को। टी सी आई यूनिट यहाँ पे आपको हम दिखा देते हैं, ये इस जगह पे इसका टी सी आई यूनिट, जिसको टी सी आई जैक भी बोल सकते हैं, इस जगह पे लगा हुआ है, जिसपे एक देखिए एक डार्क रेड कलर का वायर आया हुआ है और एक वाइट कलर का वायर आया हुआ है। पिकअप कॉइल का जो डायरेक्ट कनेक्शन होता है ये टी सी आई यूनिट से होता है। तो ये दो चीज़ों के बारे में पता चल गया होगा। टी सी आई यूनिट का एक एक वायर के बारे में आपको गिनवा देंगे, कौन सा वायर कौन से काम का है, पिंक वायर कौन से काम है, ग्रीन का काम का है, और ये जो ये जो ब्लू कलर का ये काम का है। सारे चीज़ों के ऊपर डिटेल में बात करेंगे। पहले मैग्नेट साइड का जो कनेक्शन है उसके बारे में आपको हम बता देते हैं। तो ये मैग्नेट साइड का ये दो वायर के बारे में, सॉकेट के बारे में आपको समझ में आ ही गया होगा। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे एक ये जो वायर है, तीन वायर, ये वाइट कलर का सॉकेट का, ये हमारा स्पीडोमीटर का है। स्पीडोमीटर का वायर कैसे कहाँ काम करता है उसके बारे में बता देते हैं। सबसे पहले ये जो रेड वाला वायर है इसमें हमारा बैटरी से डायरेक्ट करंट आता है, और बैटरी से डायरेक्ट इसमें करंट आएगा तो ट्वेल्व वोल्ट का करंट नहीं आएगा, सिर्फ नाइन वोल्ट का करंट आता है, क्योंकि मीटर को चलाने के लिए ट्वेल्व वोल्ट की करंट की कोई आवश्यकता नहीं है। क्योंकि जब भी इसमें करंट आएगा, जब आप चाबी को ऑन करोगे, इग्निशन ऑफ करके अगर चेक करोगे इसमें करंट, तो करंट इसमें शो नहीं करेगा। दूसरा ये जो हमारा है वो ये वाइट पे ब्लू पे वाइट पट्टी, ये हमारा डायरेक्ट स्पीडोमीटर के से कनेक्ट है। स्पीडोमीटर का जो सॉकेट होता है उससे डायरेक्ट आपको दिखा देते हैं। ये सेंस करता है, तो तीन वायर से ये जो हमारा डायरेक्ट बैटरी से इसमें करंट आता है, दूसरा ये जो हम बता रहे हैं वाइट, ये ग्रीन पे वाइट पट्टी, ये हमारा सेंस करता है स्पीड को, एक दो तीन चार पाँच इस तरह से चलता है ये स्पीडोमीटर के सेंसर पे यहाँ पे। तो इसमें भी जितने सारे वायर है सबके बारे में डिटेल में आपको बता देंगे। वीडियो थोड़ी लंबी होगी, एंड तक बने रहिए, एक एक प्रोसेस के बारे में सारा चीज़ समझ में आ जाएगा। ये हमारा सेंस करता है किलोमीटर के कितने ऊपर गाड़ी हमारी रन हो रही है। और तीसरा मीटर में यहाँ पे तीन वायर में आपको समझ में आ गया, दो के बारे में, एक जो ये ब्लैक और येलो पट्टी, ये हमारा अर्थ का वायर है, इससे सिर्फ बॉडी पे अटैच होता है। तो तीन सॉकेट के बारे में आपको समझ में आ गया होगा मैग्नेट साइड के, पिकअप कॉइल, स्टार्टिंग लाइटिंग और स्पीडोमीटर सेंसर का वायर। तो दोस्तों यहाँ पे आपको दिख पा रहा होगा, इन सब के बारे में आपको समझ में आ गया होगा। ये जो दोनों सेम तरह के सॉकेट दिखते हैं, दोनों वाइट कलर का, इसमें बहुत से भाई कंफ्यूजन होता है कि मीटर को अगर ऑफ करना हो, मीटर को बंद करना तो कंफ्यूजन हो जाता है कौन सा सॉकेट खोलना है। तो जिसमें थ्री वायर रहेगा वो मीटर का रहेगा, जिसमें दो वायर रहेगा जो थर्मल सेंसर का रहेगा। थर्मल सेंसर ये होता है इंजन का टेम्परेचर हीट है या फिर कूल है, उसको डिटेक्ट करके टीसीआई यूनिट को बताता है। टीसीआई यूनिट में इसका वायर आया हुआ है, कहाँ पे वायर किया हुआ आपको बता देते हैं। ये जो रेड पे येलो पे ब्लैक पट्टी है डायरेक्ट टीसीआई यूनिट से कनेक्ट और ये यहाँ से डिटेक्ट करके टीसीआई को बताता है। अब तो गाड़ियों में ECU आ गया बी एस सिक्स में, बट ये बी एस फोर वाला वर्जन है, तो उसमें क्या है टीसीआई यूनिट को डिटेक्ट करके बताता है कि इंजन का टेम्परेचर किस तरह से, कितने वोल्टेज में करंट इसको सप्लाई करके देना है। तो ये जो दो वायर है ये हमारा थर्मल सेंसर का, बहुत से भाई को कन्फ्यूजन होगा कि थर्मल सेंसर कहाँ पे रहता है, तो इस जगह पे दिखा दें, एक ब्लॉक में जो सेंसर टाइट होता है यहाँ पे, ये थर्मल सेंसर होता है। तो इन सॉकेटों के बारे में पता चल गया होगा, ये दो और ये दो, चार सॉकेट के बारे में पता चल गया। उसके बाद एक जो ग्रीन कलर में होता है जिसपे यहाँ पे कनेक्शन बना होता है, ये होता है कंप्लीट वाइट पे ग्रीन पट्टी इस जगह पे, ये हमारा होता है न्यूट्रल लाइट का, इसका भी कनेक्शन सेम होता है, सीडीआई में डायरेक्ट कनेक्शन जाता है। और ये सीडीआई सेंस करती है कि हमारी गाड़ी में अभी न्यूट्रल पोजीशन पे है या नहीं, सेल्फ किस तरह से काम करेगा, वो यहाँ पे किल स्विच से भी है, किल स्विच तक भी हम आगे जाएंगे, यहाँ पे सिर्फ आपको पहले गिनवा दें। तो ये कंप्लीट हो गया इसके बारे में। और ये जो एक रेड है और ये दो वाइट कलर का है, ये हमारा ब्रेक स्विच का है। ये ब्रेक स्विच में जो रेड कलर का वायर है, यहाँ से आप लाइटिंग का कनेक्शन ले सकते हैं, क्योंकि बैटरी से जैसे इग्निशन ऑन करते हैं इस पर डायरेक्ट ट्वेल्व वोल्ट का करंट आता है। और ये जो एक स्विच है इससे एक रियर का स्विच जाता है, इससे जैसे ब्रेक को प्रेस करेंगे तो इसमें करंट कन्वर्ट हो जाएगा, इससे इसमें ब्रेक स्विच का यही काम है। तो दो ये ब्रेक स्विच का हो गया। एक ये जो मोटा वाला वायर है रेड कलर में, ये हमारा सेल्फ स्टार्टर मोटर का वायर हो गया। तो इसके बारे में आपको कंप्लीट डिटेल में बात कर ली है। अब आगे बढ़ते हैं और आपको हम बताते हैं कि हमारा जो बैटरी से रेड कलर का कनेक्शन निकलता है वो डायरेक्ट कहाँ कहाँ से जाता है, और रेड कलर का कनेक्शन अगर कहीं से वीक पड़ता है तो आपको क्या क्या चीज़ चेक करना चाहिए, तो इसको हम कवर कर लेते हैं, क्योंकि इसके बारे में आपको उम्मीद करते हैं डिटेल में समझ में आ गया होगा। दोस्तों वीडियो थोड़ी लंबी होती है, बट हम कोशिश करते हैं कि डिटेल में समझा सकें ताकि कहीं से आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो आप बात कर लेते हैं हम बैटरी के बारे में कि बैटरी में इसका जो दो कलर का वायर आता है, एक ब्लैक कलर का एक रेड कलर का। तो ब्लैक कलर का कनेक्शन कहाँ कहाँ पे जाता है? ब्लैक तो नॉर्मल है, ये तो सिर्फ बॉडी से अर्थ लेगा, बट ये जो रेड कलर का कनेक्शन है इससे दो तीन जगह पे करंट जाता है। इग्निशन ऑफ रहेगा जब कहाँ कहाँ पे करंट जाएगा, इग्निशन ऑन रहेगा जब कहाँ कहाँ पे करंट जाएगा, उसके बारे में आपको हम बता देते हैं। तो दोस्तों इसका जो रेड कलर का बॉडी, ये जो बैटरी का वायर है, ये चार जगह पे जाता है डायरेक्ट करंट। सबसे पहले इसका करंट जाता है स्टार्टर रिले में। स्टार्टर रिले में एक पॉइंट, इससे डबल पॉइंट निकलता है। एक हमारा जाता है स्टार्टर रिले में डायरेक्ट, और एक जो दूसरा वायर है जो पतला आपको दिख पा रहा होगा इस तरह से, ये हमारा वायर जाता है पंद्रह एम्पेयर फ्यूज के द्वारा आर आर यूनिट में। फिर हमारा जाता है एक स्पीडोमीटर में, फिर हमारा जाता है एक इग्निशन स्विच में। आपको बता देते हैं कैसे कैसे एक्सप्लेन करके आपको दिखा देते हैं। सबसे पहला यहाँ से रेड वायर निकला, चला गया हमारा स्टार्टर रिले में, और स्टार्टर रिले से जाता है हमारा स्टार्टर मोटर में। तो देखिए बैटरी से ये जो डायरेक्ट करंट आया, इसमें रेड कलर का वायर आ गया एक यहाँ पे स्टार्टर रिले में, दूसरा आ गया हमारा स्पीडोमीटर में। ये देखिए एक स्पीडोमीटर में रेड कलर का वायर से कहीं प्रॉब्लम हो तो डायरेक्ट इस चीज़ों को चेक करें। यहाँ पे एक स्टार्टर रिले में, यहाँ स्पीडोमीटर के सेंसर में आ गया, एक यहाँ पे चला गया और एक इग्निशन स्विच में आ गया। ये देखिए इग्निशन स्विच में आ गया और एक हमारा डायरेक्ट चार्जर में आ गया। चार जगहों पे हमारा रेड कलर का वायर जाता है बैटरी से डायरेक्ट करंट। अब हम बात करेंगे ऑरेंज वायर का। ऑरेंज वायर हमारा कौन-कौन सी जगह पे काम करता है, और जब तक इग्निशन का अगर बाय the way आपका इग्निशन अगर ऑन है और आपका अगर किल स्विच ऑफ है तो क्या-क्या चीज़ आपका काम नहीं करेगा उसके बारे में आपको हम बता देते हैं, क्योंकि फोर वी है इसका थोड़ा सा डिफरेंट है। जब भी आपका इग्निशन ऑफ रहे, ऑन रहेगा और किल स्विच ऑफ रहेगा तो आपका सेल्फ गाड़ी का काम नहीं करेगा। प्लस पीछे यहाँ पे जो एक नंबर प्लेट पे लाइट होता है ये, ये नहीं जलेगा। बैकलाइट आपका मेन वाला पॉइंट जो होता है वो नहीं जलेगा आपका अगर किल स्विच ऑफ रहेगा। जब ये किल स्विच हमारा सा ऑन रहना चाहिए जब सेल्फ काम करेगा, और ये सब चीज़ जो, जो बता दिए वही काम करेगा। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं लेफ्ट साइड के स्विच के बारे में। तो ये जो ब्लैक कलर का थ्री वायर आता है ये हमारा इंडिकेटर का है। ये जो हमारा बैंगनी कलर का वायर है ये हमारा राइट साइड का इंडिकेटर का है, और ये जो हमारा ब्लू कलर का है थोड़ा फीका ब्लू है, ये हमारा लेफ्ट साइड का इंडिकेटर का है, और ये जो ग्रीन कलर का है ये हमारा इंडिकेटर का अर्थ हो गया। तो इसके बारे में आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे देखिए इसमें पांच वायर है, तीन दो पाँच वायर है। तो इसमें से एक जो ये रेड कलर का रेड पे वाइट पट्टी है ये हमारा हाई बीम का वायर हो गया, और एक ये जो येलो कलर का अंदर वायर दिख रहा है वो लो बीम का हो गया, और ये ब्लैक कलर का जो हमारा है ये हमारा अर्थ वायर हो गया। और यहाँ पे जो एक ये वाला अर्थ ये येलो दिख रहा है जिस पे हम कनेक्शन किए पहले से वायरिंग कट करके, ये हमारा पास लाइट का स्विच का वायर है जिससे पास लाइट काम करता है हाई बीम और लो बीम। और ये जो हमारा एक ब्लैक कलर का सॉकेट है ये हमारा है दोनों जो पार्किंग एलईडी होता है साइड में जो लगा होता है जिससे पायलट हेडलैम्प बोलते हैं उसका वायर हो गया। तो ये ब्लैक कलर में कंप्लीट आपको समझ में आ गया होगा। और ये ग्रीन तो हमारा हॉर्न का है, इसके बारे में अर्थिंग आपको पता चल ही गया होगा।
अब यहाँ पे ये जो वायर बच गया है, ये दो वायर, ये हमारा क्लच स्विच का हो गया जिससे सेंस होता है। इससे भी डायरेक्ट ये देखिए ब्लू और ब्लैक और ये ग्रीन और रेड, इससे भी डायरेक्ट कनेक्ट है हमारा टीसीआई यूनिट से। वहीं से क्योंकि डिटेक्ट करना इसी से रहता है कंप्लीट, यही कंट्रोल करके बताता है टीसीआई यूनिट को कि हमारी गाड़ी अभी गियर में हम क्लच किए हैं और सेंस करके गाड़ी को हमारे स्टार्ट करता है। अब हम राइट साइड का स्विच के बारे में बता देते हैं कौन सा हमारा किल स्विच का वायर है और कौन सा नेगेटिव वायर है। तो दोस्तों राइट साइड के स्विच के बारे में आपको बता देते हैं। राइट साइड के स्विच में जो पांच वायर गया हुआ है, तो इसमें से ये जो हमारा, सॉरी थोड़ा क्लियर आपको दिखा दें, ये जो हमारा ये जो ऑरेंज कलर का वायर गया ये डायरेक्ट बैटरी से करंट गया है स्विच में, सेल्फ स्टार्ट स्विच में। और ये जो ब्लू कलर का वायर है, जब हम स्विच को प्रेस करते हैं, जब सेल्फ स्टार्टर का रिले जो होता है उसमें करंट जाता है ब्लू कलर में, यहाँ पे आपको दिखा दें इस जगह पे, और इसी से हमारा डिटेक्ट होकर सेल्फ स्टार्ट होता है। और एक जो येलो पे ब्लैक कलर का वायर है, ये हमारा किल स्विच का वायर है। और एक ये जो इधर साइड में वाइट कलर का वायर है, ये हमारा ब्रेक स्विच का वायर है। यहाँ पे आपको दिख पा रहा होगा दो वायर ब्रेक स्विच का आ गया, येलो, सॉरी इधर से दिखा देते हैं, येलो और वाइट, ये ब्रेक स्विच का। तो लेफ्ट और राइट स्विच के बारे में आपको कंप्लीट डिटेल में पता चल गया होगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट दो चीज़ हमारा बच गया है, एक हमारा मीटर का जैक, और वीडियो लंबी ना हो तो हम आपको बता दें वीडियो का ये जो टीसीआई जैक का वायरिंग बता दें, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट यही है कौन कौन से वायर कहाँ कहाँ से आए हुए हैं और सारा कंट्रोल यही करता है। और इसका प्राइस भी नीचे मेंशन कर देंगे। बाय the way ये अगर ख़राब हो जाए तो इसका पार्ट नंबर आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसको आप मंगा सकते हैं या कहीं से परचेज़ करके ख़रीद सकते हैं। तो इसके एक एक वायर के बारे में बता देते हैं डिटेल में, कौन सा वायर कहाँ से आया हुआ है और कैसे ये काम करता है। तो दोस्तों टीसीआई यूनिट में यहाँ पे आपको दिख पा रहा होगा एक रेड कलर का वायर है। तो रेड कलर का वायर तो आपको पता ही होगा, रेड और ब्लैक ये हमारा डायरेक्ट बैटरी से आता है। और येलो और रेड में जो दो कलर वायर है यहाँ पे दिख पा रहा होगा, और येलो और रेड, रेड एक ये हो गया और एक ये हो गया। तो ये दोनों हमारा होता है हेडलाइट के लिए, क्योंकि इसमें जो पास लाइट का रिले होता है, TVS Apache RTR one sixty four V में आपको पास लाइट का रिले नहीं मिल पाएगा, क्योंकि ये डायरेक्ट हमारा टीसीआई यूनिट से कनेक्ट है। एक हमारा जो येलो पे रेड है ये जो हमारा हाई बीम का है, और दूसरा हमारा पास लाइट से। ये तीन वायर के बारे में आपको समझ में आ गया होगा, ये हमारा बैटरी से और ये हमारा हाई बीम और ये हमारा पास लाइट। अब जो हमारा ये वाइट पे रेड पट्टी है, ये हमारा वायर आता है। दोस्तों ये जो वाइट पे रेड पट्टी है और येलो, ये दो हमारा हो गया थर्मल सेंसर का, जिससे हमारा टीसीआई यूनिट को डिटेक्ट मिल पाता है कि हमारा इंजन में भी टेम्परेचर कितना हीट है या फिर नॉर्मल कूल पड़ा हुआ है। और एक यहाँ पे जो पिंक कलर का वायर है, पिंक कलर का वायर सिर्फ आपको यहाँ पे पूरी गाड़ी में सिर्फ टीसीआई यूनिट में देखने को मिलेगा, बाकी अदर जगह आपको पिंक कलर नहीं मिलेगा। ये सिर्फ टीसीआई यूनिट में इसलिए होता है ये सेंस जब करता है जब हमारी गाड़ी न्यूट्रल में होती है, जब टीसीआई यूनिट को सेंस करके बताता है कि हमारी गाड़ी न्यूट्रल में है और हम सेल्फ ले सकते हैं, न्यूट्रल में गाड़ी हमारी स्टार्ट हो सकती है। अब बात करें ये जो हमारा ये वाइट पे जो ब्लैक कलर का वायर है, ये किस चीज़ का वायर है? दोस्तों वाइट पे जो ब्लैक, ये हमारा मीटर में जो लाइट जलता है न्यूट्रल का, उसका है। और ये जो दो वायर है, एक है ग्रीन पे रेड कलर का और एक ब्लू पे ब्लैक कलर का, ये हमारा क्लच स्विच के का है, जो आपको बता चुका है। क्लच स्विच से डायरेक्ट यहाँ पे वायर आता है, करंट आता है इस पे। और ये हमारा जो एक ब्लू पे रेड कलर का वायर है, ये हमारा इसका सेल्फ स्टार्ट स्विच का है और ये भी सेल्फ स्टार्ट स्विच का है। इससे हमारा डायरेक्ट करंट आता है और स्विच प्रेस करने पे इस पे करंट आता है। अब हमारा ये जो डार्क रेड और वाइट कलर का वायर है, यहाँ पे दिख पा रहा होगा, एक डार्क रेड में है और एक वाइट में है। ये हमारा है पिकअप कॉइल का, डायरेक्ट करंट आता है पिकअप कॉइल से, यहाँ पे यहीं पे डिटेक्ट होता है। और ये जो हमारा दो बॉडी अर्थ है और एक येलो कलर का और ये ब्लू कलर का जो दोनों वायर है, ये हमारा एच टी कॉइल का है। तो ये कंप्लीट डिटेल आपको समझ में आ गया होगा। जिन भाइयों को समझ में इसमें नहीं आता है वो पीडीएफ से आप कंप्लीट डिटेल में पता कर सकते हैं। ये जो हमारा टफ टफ चीज़ें थी इनके बारे में आपको बता चुके हैं। अब हम नॉर्मल चीज़ों के बारे में बता देते हैं। जैसे हमारा यहाँ पे दो वायर है, एक है हमारा रेड कलर का और एक है हमारा ब्लू कलर का। ये हमारा दोनों वायर है फ्लैशर का, ये फ्लैशर का काम करता है। और एक यहाँ पे ब्लैक कलर के साथ दो निकला हुआ, अगर ये हमारा खुल जाता है यहाँ से तो हमारा हॉर्न नहीं बजेगा, ये हमारा बॉडी से अर्थ दिया होता है। और यहाँ पे आपको कुछ बता दें कनेक्शन, ये हमारा बैकलाइट का, ये ये हमारा इंडिकेटर का दो कनेक्शन हो गया इधर से चार, ये इंडिकेटर और ये हमारा बैकलाइट का है। इसमें से एक जो बीच वाला वायर है इसमें बैटरी से डायरेक्ट कनेक्ट करंट आता है और ये हमारा अर्थ हो गया। और ये जो वाइट वाला इसमें ब्रेक स्विच दबाने के बाद करंट आता है। और ये गले ग्रे और ब्लैक कलर का जो दो वायर है ये हमारा जो आता है इसमें नंबर प्लेट वाला लाइट में जाता है। इसमें जब भी करंट आप चेक करें, जब भी करंट आएगा जब आपका किल स्विच ऑन रहेगा। किल स्विच अगर आपका ऑफ रहता है तो इसमें करंट नहीं आएगा। तो यहाँ के बारे में आपको समझ में आ गया होगा। अगर बैकलाइट से कुछ कनेक्शन लेना है आपको तो बीच वाला वायर से आप कनेक्शन ले सकते हैं, इसमें आपका डायरेक्ट बैटरी से करंट आता है। और अगर आपको ब्रेक दबाने पे कोई स्विच या लाइट्स फिटिंग करना है तो आप वाइट वाले वायर से कनेक्शन ले सकते हैं। और आपको बैकलाइट डायरेक्ट जलने से क्या होता है, बहुत समय बैटरी डाउन होने की समस्या आ जाती है, तो बीच वाले वायर को आप यहाँ से कट कर दें, आपका बैटरी डाउन होने का समस्या ख़त्म हो जाएगा। तो इधर आपको सारी चीज़ों के बारे में समझ में आ गया होगा, इसके बारे में मैंने पहले बता चुका है। तो दोस्तों करीब करीब सारी चीज़ों के बारे में मैंने डिटेल में बात कर ही लिया, जो मेन मेन वायरिंग था उसके बारे में। तो जितना टीसीआई यूनिट पे वायर लगा हुआ है उतना भी इसी में लगा हुआ है, तो थोड़ा बहुत आपको कन्फ्यूजन होगा तो आप देख लीजिएगा। तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो रही, वीडियो को हम यहीं पे एंड करेंगे। और इसका वायरिंग का कनेक्शन और, और टू भी का वायरिंग का कनेक्शन सारे चीज़ों के ऊपर डिटेल में वीडियो बना दिए हैं, किस तरह से वायरिंग चेक करना है, कहाँ पे अगर करंट ना आए, टीसीआई यूनिट ख़राब हो, पिकअप कॉइल ख़राब हो तो कैसे चेक करना है, सारे चीज़ों के ऊपर डिटेल में वीडियो बनाए हैं। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में सारे चीज़ों का लिंक रहेगा।
तो और कोई भी डिटेल में वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। और दोस्तों सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है, प्लीज़ मुझे सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि पर डे इसी तरह से टेक्निकल वीडियो मिलता रहे आप लोगों को। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।